इस प्यारी सी फिशी देखिए कितना युकर रही है हाँ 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 देख सकते हैं आप तो दोस्तों यह मेरे साधे चार इंच का गोल फिश है जो लाके लगबग 10 दिन हो गए है तो इसके माते पर एक जकम होई है, मुझो नहीं पता कैसा हुआ है वो क्या हुआ है, तो वही मैं आपको दिखाता हूँ, और आपको ओर आलाइन में एक मेडिसन मंगवाई था, तो मेडिसन हम डालेंगे, देखिए, इसके माते पर आपको दिखा रहें, दोने आखर के बीच है शि segurança है कि जर्ण केस साथ नहीं प्रेस्त तो इसको मैं अभी क्योप कर एंगे है है तो उसको मिने अलग निकाल दिया है मेरे पॉंड्स में से आप ए पर यह है तो जल्दी-जल्दी मैं अब इसको बंड़े बाल्यूंटि दाल जेता हूं और और इसको salt अगेरा डाल के medicine डाल के तो चलिए अभी मेरे इस fish को इस banti में डाल देता हूं मैं और फिर इसी टोकरी में अपना medicine बनाएंगे हम आजा भाई आजा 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 बहुत सुंदर fish है है मुझे बहुत पसंद है इसमें छोड़ दिया अभी इसमें हम नमक और जो लिक्विड है अपना हो डालेंगे antiseptic वाला यह देखिए यहां पर एक्वा का ब्रैंडिंग दिया हूँ है और यह यह लो कलरक है antiseptic ए फिशिस का तो यह कुछ ऐसा है जिसको मैं कभी-कभी पानी में डाल देता हूँ फंगस अगरे ना लगे इसलिए आपको यह किसी भी फिश्वार की शॉप में भी मिल जाएगा ओनलाइन में भी पिल जाएगा तो अब इतने बाल्टी के लिए में लगबख एक तीन-चार बंद यूज़ करने वाला हूँ और नमक पहले नमक को हम मिला लेंगे तो दिखिए क्रिस्टल सोट ले रहा हूं मैं जो कुछ ऐसे लिखते है तो दोस्तों लगबख मैंने इतना नमक लिया हुआ है मुझे पी अच्छे से क्योर होगा या नहीं होगा मुझे भी पता नहीं लेकिन मुझे कच भी करके इस मचली को अच्छा नहीं बहुत प्यारी मचली है यह मेरी तो चलिए अब इसको मैं मिला लेता हूं पाने में डालने में कोई दिकत नहीं है लेकिन मचली कभी-कभी खाबी देती इसको मैं मिला लेता हूं पहले अलग से बाद में इसको एड़ कर देगे देगे मचली खेल रही है अपनी जम्बु वाली फीश है अपनी सबसे वड़ी वाली इसको में लाल लेते हैं पहले एक बार डायलिट हो जाएगा तो डाल देंगे आपनी मचली को कुछ हो रहा है नहीं हो रहा है अगर मचली को ज्यादा परिशानी हो रही है तो हम वापस पॉंड में छोड़ देंगे रबल दो गंटे के लिए हम पानी में रखेंगे इस नमक जाले जिससे जखम को थोड़ा सा रहात मिलेगा तो यह तोड़ भी नहीं रहा है क्रिस्टल सॉल्ट है तो यह मचली को परिशानी कर सकती है कभी-कभी तो देखिए मचली थोड़ी मेरी सी घबरा रही है यहाँ पर कि अभी तक यह बड़े पॉंड में छोड़ा था मैंने इसको कि अगर इसे मचली को कुछ हो जाता है ना तो बहुत बुरल लगता है आपको दिख रहे हैं कि वह सिर पर जो हुआ है दोनों आखों के बीच में है तो यह चोपना क्रिस्टल नमक है लगबग पानी में घुल चुका है तो अभी मैं मैं मेडिसेन आड़ करने वालों इसमें लगबग तीन-चार मोंदे तो आड़ करने पढ़ेंगे फिर यह पानी हम इस बाल्टी में डाल देंगे गुल्फिश में आज देखिए मैं निकांट हो एक हाथ से कैमेरा पकड़ा हुआ है और दूसरे हाथ से जो है अपना चल रहता है कि एक दो कि थोड़ा सजादा हो गए क्या है कि इसको मिला डेते हैं अच्छे से अब इसको में डाल देंगे हम यह पूरा पानी है अब पेले कलर का है उच्छे उसका है अब इसको अब फिला लिए अपना हॉस्पिटल टांक है फिश के लिए इसमें थोड़ी दर रखके ऑप्सर्व करूंगा अगर लगी कि फिश को कुछ ज्यादा परेशान है और तो हम वापस पॉंड में च्टे देंगे इसको लेकिन इसको जोरू रहता है आज ना मकवाला पानी और इस मेडिसें की आज वाइसे इसने खाना खाया है मचली एक ही है इसलिए उक्सिजन की जरूरत भी नहीं है क्योंकि बाल्टी बहुत बड़ी है अगर मुझे लगी कि इसको उक्सिजन की भी जरूरत है तो मैं तुरंद लगा दूँगा अपने पस है देखिए कैसे कर रही है मचली मेरी बहुत प्यारी मचली है इसको फंगस में होगा और शायद देखते हैं क्या हुआ है नमक वाला पानी जे है अभी उसको यह कर रहा होगा मतलब जकम पर नमक लग जाएगा तो वह अच्छा हो जाएगा जन्दी से ठीक हो जाएगा जबी भी आप नियो फिशिज लाते हो तो थोड़ा सा नमक वाला पानी में डाल के लिया करो अगर कुछ फंगस होगा तो मर जाती है मतलब फंगस जो है ना फंगस और बैक्टेरिया उससे दूर हो जाते है मचलियों से नमक के पानी में डाल करिया आप टैंक में डाला करो अगर सारे टैंक वाली मसलिया भी थोड़ी सी इंफेक्टेड है तो नमक पानी में डाल दिया करो कि अच्छा है एक तम उसको ने डिश्टब करें गया इसको रहने देंगे इसमें कि अच्छे से खिल रही है मचली मैं आपको जगम दिखाने कोशिश करों फिर एक बार मुझे तो दीक रहा है लेकिन कैमेरा कैप्चर ने कर पा रहा है जगम को दोनों के बीच में देगी सफ़द सफ़द देगा आपको कि अच्छे के लिए तो दोस्तों लगवाई एक गंटा हो चुका है अभी तो सोचरों फिश को छोड़ दूए तो खेलने लग गया है लेकिन ज्यादा भी नमक वाला पानी अच्छा नहीं होता है मचली के लिए तो एक गंटा हो चुक है और जो पीला कलर था वह भी थोड़ा सा पीला कलर उतर गाया है तो अभी हम मचली को अपने बड़े से पॉंड में छोड़ देते हैं आपको बड़ा मेरा फिश टैंक वाला पॉंड भी दिखा देता हूं चेलिए उनको पेर के लड़बग एक बच चुक है तो यहां पर दूप पड़ी हुए देख सकते हैं कितना दूप है तो यह अपना पॉंड है फिश पॉंड बैड़ा सा सिंटेक्स का टाकी है और यहां पर अपने लोटस वाले प्लांट्स जिसमें बगपी भी मैंने चुड़े व इसको मैंने मस्तद होया भी है तो यह से दो नेट है मेरे पास जो उपर रहते हैं कि यहां पर बहुत सारे बर्स आते हैं तो अब ही यह फिश है अपना यहां पर देखिए कितने सा रिकोल फिश है एक डीटेल बीडिया भी बनाओंगा बाद में मैं और यह प्लांट्स मने लगाय हुए मनी ब्लांट्स उसे हम बोलते हैं तो यह भी आ जाते हैं अधिकि सब नीचे जाके बैट चुके हैं क्यों बैटे मुझे भी ने पता आज पहली बार नीचे जाके बैटे हुए ने तो हमेशा हाथ चप करता हूं मैं तो उपर आ जाते हैं तो चलिए अपने फ देख सकते हैं अपने बड़ी वाली फिश जंबो वागी चली गई नीचे छोड़ दिया है मैंने इसको क्योर करके अभी देखते हैं अपडेट्स क्या आते हैं अपने को बहुत जल्दी पता चले गए मचली अच्छे से रहेगी है नहीं तो दूसरे मचलियों को भी जाके बतारी है कि मैंने उसको मेडिसेन अगरे दिया है तो यहां पर वह अपने सारे मचलिया है तो फिलाल धूम बहुत है तो मैं अभी डग देता हूं तो यह कि नीचे जाके खाना खाने लग गई हो अच्छी बात है कि अच्छा है अच्छा है कि अच्छा जाला बेच जाता है उपर जिससे बर्ड्स नहीं आ सकते हैं और यह कवर कर देता हूं कि अच्छा पी लगा देता हूं जिससे वह उपर हटे ना चलिए दोस्तों अगली वीडियो में मिलते हैं